फिल्म की शुरुआत हुई 1949 में जार टेप रिकॉर्डर में हम एक बच्ची को देखते हैं ये बच्ची हाथ में क्रॉस लेकर आस्मान की दरफ करती है साथ साथ दुआ भी मांग रही थी ऐसा होते ही वह अंदेरे से रोशनी आ गई क्योंकि पहले सुरज ग्रहन लगा हुआ था अब क्योंकि उसकी दूआ कबूल हो गई थी इसलिए सब उसे अपने लिए मसिया समझने लगे वो उम्मीद भई नजरों से बच्ची को देखती हुए उसकी पास आकर जमा हो जाते हैं उन सबने भी अपने अपने हाथों में क्रॉस पकड़े हुए थी इसकी बात कहानी 10 साल की बात की दिखाई गई ये वक्त होता है 1949 का हम एक सिस्टर को देखती हैं जिसका नाम नरसीसा होता है जो समान लेकर एक चर्च में आती है उसने देखा कि चर्च पर बहुत सारी गोलियों के निशान है तभी यहां एक और नन सिस्टर आई जो यहां की हेड नन थी वो नारसीसा को अंदर लेकर गई बताती है कि जंग की बात जब यहां पर अमन शानती हुई तो तब तक चर्च के पुराने लोग इस जगा को छोड़कर जा चुके थी पुराने लोगों में अब बस मैं हूँ एक सिस्टर और मदर सुपीरियर है अब यह चर्च गरीब बच्चों का स्कूल और होस्टल बना दिया गया है द्राइसल यह बच्ची और कोई नहीं बलकि सिस्टर नारसीसा ही थी इनकी बात चीत की दुरान हमें पता चिला कि नारसीसा यहां बच्चों को पढ़ाने आई है क्योंकि हाल ही में एक सिस्टर स्कूल छोड़के चले गई थी पर कोई भी ने जानता था कि वो अच्छानक कहां चले गई अब नारसीसा को एक कमरा दिया गया यहां वो अपना समान रखने लखती है पर उसका सूटकीस आगे नहीं जा रहा था उसने जब चेक किया तो वाँ एक बॉक्स पढ़ा हुआ था जिसी खोलने पर अंदर एक खर एक सिस्टर की तस्वीर और एक कैंची थी तस्वीर पर इस सिस्टर का नाम भी था जो सुकोरो होता है उसकी तस्वीर हाथ में लेकर नारसिसा सिस्टर सुकोरो का नाम लेती है ऐसा होती ही सामने बड़ी कुडसी हिरने लगी जो एक आवास के साथ नीचे गर जाती है तबी कोई बाहर कर दर्वाजा जोर जोर से पीटने लगता है हलाकि नारसिसा दर्वाजा कोल कर देखती भी है पर वहाँ उसे कोई भी दिखाई नहीं देता लेकिन हाँ उसे अपने कमरे के सामने वाले दिवार पर एक निशान बना दिखता है जो पहले नहीं था पर वो इसे नजर अंदास करकी अपनी क्लास में आ जाती है नारसिसा रोजा के पास आई पोछती है कि जब मैंने ब्लैक बोर्ड पर अपना नाम लेखा था तो तुम और सारे बच्चे क्यों डर रहे थी पर रोजा के कुछ भी पताने से पहले उसकी जुड़वा बेंड रोजा को बोलने से मना करती है कि वो नारसिसा को कुछ ना बताए अब जब नारसिसा अपने कमरे में आई तो उसने देखा कि दिवार पर बना वो निशान जो मैंने पहले भी देखा था वो अब थोड़ा और बढ़ गया है रात ही रात में किसी ने वहाँ एक और लकीर खीशती थी पर नारसिसा अभी इस पर इतना दिहान नहीं देती बाद में mother superior उसे album दिखाती है जिसमें उन sisters और nuns की भी तस्वीर hayth जिन सब के यहाँ काम करते-कर स्वीर ती अलबं में एक तस्वीर गाइब थी जो देकर नारसिशा समझ आती है कि गायब तस्विर जरूर सिस्टर सुकूरों की होगी जो उसे कमरे में मिली थी वापिस अपने कमरे में आकर सिस्टर सुकूरों की तस्विर देखने लगती है एक बार पिर कुरसी हिलने लगी जो आवास की साथ नीचे गर जाती है पहले की ही तरांपीर से कोई सोजों से दर्वाजा पीटने लगा वो कान लगा कर सुनती है लेकिन कोई नहीं था अब उसे लगने लगा कि ये जरूर मेरे किसी गल्टी की बजर से हो रहा है मेरे साथ इसलिए वो अपने आप को ही पीटने लगी क्योंकि उनके रिलिजन मजब में ये माना जाता है कि अगर आप खुद को मानकर सजा देंगे तो ऐसे आपके की हुए गुना दूल जाए अब हम सब भी बच्चियों को देखते हैं जो साथ वले कमरे में सूर रही थी एक बची उच जाती है क्योंकि उसे वाश्रूम जाना था इसलिए वो रोजा को अपने साथ चलने का कहती है अभाना कि रोजा को बाहर से जीब आवाजें आ रही थी लेकिन वो फिर भी नजर अंदास करके अपनी दोस के साथ वाश्रूम में आ जाती है पर यहां भी अजीब होने लगा अचानक ही पानी वाल नल अपने आपी खुल चाता है पुरा बाटब भर गया पानी भी जोर-जोर से इनने लगता है अचानक ही सारा पानी तही गायब हो गया तब बाटब में रोजा को किसी के कटे हुए बाल मिलती है वो बालों को देख रही थी कि तब यहां उसे किसी और की होने का भी एहसास होता है जिस वज़से वो जोर से चिंडाती है चीख की आवास सुन गई है हैट नर ना जाती है अब जो बच्चिया अंदर सो रही थी उन में से भी एक बच्ची चीखने लगती है वो बताती है कि नेन में ही किसी लड़की ने मेरे बालों को कार दिया है क्योंकि वहां कैंची भी पड़ी थी और उसकी बाल बेगाइब थी अब क्योंकि इस बच्ची के ही बाल रोजा को बात्रूम में मिली थी तो सबको रखता है कि बाल रोजा नहीं कारती है हलांकि वो बिचारी रो रोकर मना भी करती है कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। लेकिन कोई भी उसकी बात पर यकीन नहीं करता। हेड नन तो उसे काफी मारती भी है। अगले सुबा नारसिसा जब क्लास में आई तो उसने देखा कि आज रोजा क्लास में नहीं है। उसे पता चिला की हेड नननी सजा की तोर पर उसे एक सेल में बंद कर दिया है। नारसिसा जब उसकी पास सेल में गई तो रोजा उसे बताती है कि हाँ वो हरकत मैंने नहीं की थी। उसलग मैंने बात्रूम में किसी बच्ची की आत्मा को देखा था वोसे मुझे ये नजर नहीं आई बलकि आपकी आने से पहले भी कई सरे लगों को आत्मा की आवाजे आई और वो दिखाए में दी। और तो और हम सब बच्चें को दिवार पर वो निशान बना हुआ देखा था जिसा आपकी कबड़े के सामने बना हुआ था हमने जब ये बात उस सिस्टर को बताई जिसकी जगह पर आई हो तो उसनी तस्वीर का एक पैर बनाकर उस नाम मुकमल तस्वीर को पूरा कर दिया ऐसा उन्होंने इसलिए किया तकि वो हम सब बच्चें को बता सकी कि यहां कोई आत्मा नहीं है जिब कि आत्मा यहां पर हैं लेकिन जब उस सिस्टर ने तस्वीर को पूरा किया तो उसका नाम अपनी आपी ब्लैक बोड पर लिखा गया जिसकी बात वो गाईब हो भी इसी का नाम ब्लैक बोड पर लिखा गया तो इसका मतलब कि उसका मरना या गाइब होना तैय है शान की वक्त नारसिसा जब वापिस आई तो उसने देखा कि एक सिस्टर किचिन में मोमो जैसी को डिश बना रहे हैं पोशने पर उस सिस्टर ने बताया कि यह कल सुबा का बच्च हैं जो उसने काई थी पता जिला कि वन बोबो नहीं बलके इनसानी आक़ी हैं जो देकर नारसिसा का दिल खराब हो जाता है उसे बहुत बुरा लगए और वो जैसी सामने देखती है पता जिला कि और जिसे की नहीं बलके उस सिस्टर की थी जो अब बेना आंकों के बहुर प्राउने लग रही थी। उसे ऐसी हालत में देकर नार्सिसा बुरी तरह डर जाती है। जोर से चिलाने लगी। वो फिर बाहकर एक कमरे में आबी। जहां कोई उसका गला और पुरा जिसम दबाकर मारने की कोशिश करता है। क्यूंकि उसका चीना कपड़े से ढखा गया था। और कपड़े भी तंग होती जा रहे थी। बुरी तरह नार्सिसा को नोशनी नगा। जिसके साथ ही नार्सिसा की आँख खुल गई। उसे ये देखर सकून का सांस आया कि ये मेरा बस दुरा सपना ही था। पर अब आँख एक बार फिर बच्चे हलका हलका बोलते हुए टेरनी रखती हैं। रोजा तो इतना डगई कि फॉरण उठकर वहां से भाग चाती है। तब नार्सिसा देखती है कि अब ब्लैक बूट पर रोजा का ही नाम लिखा हुआ है। पर वो यहां से सीधा रोजा के पास हाई ताक क्या करें। तब वो रोजा का हाथ पकड़की तस्वीर का आखरी पैर बनाकर उस तस्वीर को पूरा कर देती है। तकि पहले वाले सिस्टर की तरह उसे बता सकी कि यहां कोई आत्मा नहीं है। पर अचानक रोजा फिर से डर गई। नार्सिसा को कहती है कि तुम्हारे पी में नार्सिसा हेडनन को भी बता देती है कि रोजा गाईब हो गई है। और वो तो नार्सिसा कोई डाटने लगती है। वो उस पर काफी बढ़की यह स्कुइन छोड़ जाने को कहती है। ऐसा लग रहा था जिससे हेडनन यह नहीं चाहती कि यहां जो कुछ भी हो रहा है नार्सिसा उसके बारे में पता लगवाई। पर नार्सिसा रोजा को डूलते हुए अब एक छुटे से कमरे में आगी। पर वो यहां से बाहर जाए नहीं पाती। क्योंकि दर्वासा बन करके कोई उसे यहां कैद कर देता है। तब यह उसे सामने कई सारी आंखे देती है। वो काफी दुखी हो गई जिसके बाद रोजा को दफनाने की तैयारी होने लगी। नार्सिसा काफी रो रही थी। फिर वो उदास मन से एचर्च स्कूल छोड़कर जाने लगती है। अब वो जैसे सुरज को देखती है। सुरज ग्रहन लगने लगता है। बिल अंधी हो गई थी। पर आंखी ना होने की बावजूद भी वो सब कुछ देख पा रही थी कि आकर यहां पर हुआ क्या था। यह वो वक्ता जब जंग छुड़ी होई थी। नार्सिसा देखती है कि जंग के दुरान कुछ लुटेरी इस चर्च में घृस आए थी। एक ल प्रोवजूद उसे लाकर कंबरे में लिटा देती है। जिसके बाद नार्सिसा दुपाड़ा सी सिस्टर सुकोरो की देरैं को अपने हाथ में ले लेती है।실ट एक बार फिर पास्ट के उस लक्स से जोड़ जाती है। देखने लग गई कि सुकोरों के साथ जब लुटेरी ने गलत किया था। उसके बात क्या हुआ था। नारसिसा देखती है कि उस हादसे के बाद सिस्टर सुकोरों की बेटी पैदा हो गई। पर चर्च की इज़त ना इसलिए मदर सुकोरों की बेटी को चर्च की अंदर ही पालती है। कभी उसे बाहर जादें नहीं देती है। अपने यादों में नारसिसा ये सब देखी रही थी। तबी पैजन टाइम में सुकोरों की आत्मा उसके सामने आ जाती है। अब तत नारसिसा को भी पता चल गय से करर में सनों के साथ पएटि में इस लिए यह उस पर तरस खाइः हैं नार्शीे से समॵायफ के साथ की बढ़ी का रखी है सिस्टर की के उसे नहीं उस सब प्ता चल जाएगा थी उस लुटे रे गही रहिएएं ल també और सिस्तर ज dar कमडे में बन करके उसकी बच्ची का वो खार खुदी ठी करने की कोशिश करती हैं वो तेज ठंडे पानी से बाट टब को बरकर बच्ची को उसमें निटाने की कोशिश करती हैं पर पानी बहुत ज़्यादा थंडा था इसलिए बच्ची हाथ पाम मारने लगती हैं पर इस बी को बहुत बुरा लगा वो उस कमरे को खोल देती है जहां उन तीनों ने सिस्टर सुकूरों को बंद करके रखा था जू कमरा हमेशा से बंद रखा किसी को वहां जाने की जाज़त नहीं और जैसे कमरा खुला यहां पर दो टाइम लैंड चलने लगती है एक पास्ट और एक प सुकूरों की मढ़ती है अब यहां हैडनन की मढ़ती है प्रेजिंट में भी उसकी मोथ हो जाती है पिर पास्ट में सुकूरों मजर सुकूरों को मार कर अपनी बेटी का बद्ला ले लिया और जो बार बर नाच्ट पास्ट की कमरे में कुर्सी गीर रही थी वह असल में सुकूरों ही उसे इशारा देने के कोशिश कर रही थी जबकि रोजा को उसकी बेटी की आत्मा दिखाए दिया करती थी स्कूल में पूरी तरह आमन शान्ति आ जाती है मतलब सब कुछ नार्मल बिल्कुल ठीक हो गया चालिस साल के बाद यहां अभी चर्ट स्कूल काफी बड़ा और अच्छा बन गया था यहां पर नएने बच्ची आकर पढ़ा करती थी जिसे अब नार्सिसा ही चला रहे थी जहां वो काफी बूरी हो गई थी पर अभी भी बच्चों को पढ़ाया करती थी इसके साथ ही इस पहले पिर जह भी लुब से इस प्राम महीं हो गुला गहां यह वार किर दो दो धवरी हो भी जहीं हो और राद यह थी जह चला प靜ा पना इस काफी बादा करती बच्ची को रहें ब刚 khi पा रहें सिते हूंस करती है, वग्या ब Urban aan यहे बच्ची को रहें स्वाजाया वी ब़